रोने से नहीं, ये करने से प्यार मिलेगा। आपको तड़पाने वाला पागलों की तरह पीछे आएगा। प्यार आपके साथ होगा हंड्रेड परसेंट। मैं गारंटी देता हूँ, जिसके लिए भी यह विधि कर देंगे वह आपके प्यार में पागल दीवाना हो जाएगा, दीवानी हो जाएगी, आपके मोहब्बत में तड़पने लगेगी, तुरंत आपसे मिलने के लिए बेचैन हो जाएगी। यदि आप vashikaran कर करके थक चुके हैं और आपको सफलता नहीं मिल पा रही है, तो आज हम आपके लिए बहुत ही पावरफुल और एक असली vashikaran विधि आज हम आपको बताएंगे, जिसको यदि आप अच्छे से समझ लेते हैं और जैसे जैसे हम बता रहे हैं वैसे वैसे इस विधि को आप कर देते हैं, तो यकीन मानिए पल भर में ही किसी भी लड़का लड़की को अपनी मोहब्बत में आप बेचैन कर सकते हैं, अपनी मोहब्बत में उसको तड़पा सकते हैं, अपने प्यार में उसको गुलाम बना सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे इसको करना है। किसी के लिए भी इसको कर सकते हैं, फिर चाहे वह स्त्री पुरुष कोई आपका पति हो, पत्नी हो, गर्लफ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड हो, कोई भी हो, किसी के लिए भी आप इसको कर सकते हैं, घर बैठे बिल्कुल मुफ्त में कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ करना क्या है आपको। सबसे पहले आपको एक कोरा कागज़ इस तरह से ले लेना है, ठीक है। अब आपको इसके ऊपर सबसे पहले यहाँ इस तरह से लिख देना है सात सौ छियासी, ठीक है। हिंदू और मुस्लिम कोई भी इसको कर सकता है, ऐसा नहीं है कि भाई ये मुस्लिम ही के लिए है, कोई भी इसको कर सकता है। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं, कोई भी विधि अगर आप करते हैं तो उसको पूरी यकीन और विश्वास के साथ इसको करना है, तभी इसमें आपको सफलता मिलेगी, ठीक है। इस तरह से आपको कागज़ पर जैसे हम बना रहे हैं वैसे वैसे इसको बना देना है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर लिख देना है हुब, यहाँ लिखना है आपको वस, ठीक है। अब इसको यहाँ से भरिए, तीन नौ सात पाँच, ठीक है। इस तरह से आपको बना लेना है। जिसको भी आप अपने वश में करना चाहते हैं उसका यहाँ पर आपको नाम लिख देना है, ठीक है। अब मान लिया जाए वह लड़का है जिसके लिए आप यह विधि कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपको बिन लिख देना है, ठीक है। और अगर वह लड़की है तो आपको उसके नाम के आगे बिनते लिख देना है, ठीक है, इस तरह से बिनते, ठीक है। अब आपको यहाँ पर प्लस करके नीचे माँ का नाम और लिख देना है। माँ का नाम अगर नहीं पता है तो आपको हौवा लिख देना है, ठीक है, माँ के नाम के आगे। बस इतना सा आपको बना लेना है। ये बन करके तैयार हो गया है, ठीक है। इतना इसको आपको निकाल लेना है, बहुत छोटे से कागज़ पर आपको इसको बनाना है। अब आपको क्या करना है ध्यान से देखिएगा। इसको एक मंत्र हम बता रहे हैं, ये मंत्र आपको इसका अंदर प्रयोग करना है। या अल जाहिरू, ठीक है, या अल जाहिरू। इस वर्ड को आपको क्या करना है, सात बार बोलना है। सिर्फ सात बार बोल देने से ही इसका जो रिजल्ट है आपको देखने को मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसको जो यंत्र है, यंत्र को इस तरह से आपको मोड़ लेना है, छोटा सा इसको बना लेना है तावीज़ की तरह। अपने प्यार का मन ही मन ध्यान करते हुए आपको अपने सिर से सात बार इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। घुमाने के बाद इसको आपको अपने तकिए के नीचे रख करके सो जाना है। जब अगली सुबह में आप उठेंगे तो इसको आपको बहता हुआ कहीं पानी मिल जाए, पानी में प्रवाहित कर दीजिए या पाक साफ जगह पर साफ मिट्टी में इसको आपको दबा देना है। बस इतना सा कार्य आपको करना है। इतना करने के बाद आप देखेंगे जिसके लिए भी यह विधि आपने की थी वह आपकी मोहब्बत में बेचैन हो जाएगी, आपसे मिलने के लिए तड़प उठेगा, तड़प उठेगी।